दोस्तों, R.M.study time में आप लोगों का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे विज्ञान विषय कक्षा छः पाठ आठ। हम पढ़ेंगे जंतु की संरचना व कार्य। तो प्रश्न अभ्यास में दिया हुआ है, प्रश्न नंबर एक, सही विकल्प को छांटकर अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। कक्का है, भोजन का पाचन होता है। भोजन का पाचन कहाँ होता है? विकल्प नंबर एक आहार नाल, विकल्प नंबर दो फेफड़े में, विकल्प नंबर तीन हृदय में, विकल्प नंबर चार वृक्क में। तो इसमें विकल्प नंबर एक सही होगा, इसलिए विकल्प नंबर एक पर टिक का निशान लगा लें। आहार नाल में भोजन का पाचन होता है। प्रश्न नंबर एक का खा में दिया हुआ है, मानव के मस्तिष्क में कितने भाग होते हैं? विकल्प नंबर दो सही हो जाएगा, मानव के मस्तिष्क में तीन भाग होते हैं, इसलिए इस पर सही का निशान लगा लें। प्रश्न नंबर एक का ग है, श्रवणेंद्रिय है। क्या है? श्रवणेंद्रिय कान होता है जिससे हम सुनते हैं। प्रश्न नंबर एक का घ है, इसमें चार विकल्प हैं और प्रश्न है द्विलिंगी जंतु है। द्विलिंगी जंतु क्या है? इसमें द्विलिंगी जंतु है, विकल्प नंबर दो सही है, केचुआ। तो इसलिए विकल्प नंबर दो में आप सही का निशान लगा लें। प्रश्न नंबर दो है, खाली स्थानों को भरिए। उत्तर है का, मनुष्य में कुल 206 हड्डियां होती हैं, यहाँ 206 भरा जाएगा का वाले में। और खा है, मनुष्य हृदय में कुल चार कक्ष होते हैं, तो खा वाले ऑप्शन में चार भरेंगे। और ग है, वयस्क मनुष्य के रीढ़ में कुल 26 हड्डियां होती हैं, तो ग वाले ऑप्शन में हम 26 हड्डियां भरेंगे। उपास्थि अस्थि की अपेक्षा लचीली होती है, तो यहाँ घ वाले ऑप्शन में लचीली भरेंगे। प्रश्न नंबर तीन है, निम्नलिखित के सही जोड़े बनाइए। का वाले का मिलान मेढक का मिलान होगा पादजाल में, और त्वचा का मिलान होगा स्पर्श से, और कान का मिलान होगा जो है श्रवण से, और वृक्क का मिलान होगा मूत्र से, और पंख का मिलान होगा उड़ने से। इस प्रकार प्रश्न नंबर तीन ये सॉल्व हुआ। प्रश्न नंबर चार देखेंगे, निम्नलिखित में से सही कथन के आगे सही तथा गलत कथन के आगे गलत का चिन्ह लगाएं। उत्तर है, मछलियों में प्रचलन पंख द्वारा होता है, यह कथन सत्य है, इस पर आप सही का निशान लगा लें। ख, मनुष्य का हृदय बराबर स्पंदन करता रहता है, यह कथन सत्य है, इस पर भी आप सही का निशान लगा लें। ग है, पुरुष में एक जोड़ी वृषण पाए जाते हैं, यह भी सही है, इस पर भी आप सही का निशान लगा लें। और मनुष्य में भोजन का पाचन मुख से ही आरंभ हो जाता है, यह कथन भी सत्य है, इस पर आप भी सही का निशान लगा लें।
प्रश्न नंबर पाँच है, मनुष्य के श्वसन अंग का नामांकित चित्र बनाइए। तो आइए उत्तर देखते हैं। यहाँ हम लोग नामांकित चित्र बनाएंगे। ये नामांकित चित्र है, हम लोग एक बार इनके नामों को पढ़ लेते हैं। नासाद्वार, ये एरो लगा हुआ है, इसको नासाद्वार कहते हैं। मुख गुहा अर्थात मुख में होता है, और ग्रसनी जो है ये गले के पास होता है, और गले के नीचे कंठ जो है गले में ही होता है, और श्वसन नली होता है, उपास्थि वलय होता है। जहाँ पर ये निशान दिया गया है, एरो का निशान है, उसी अंग को ये सूचित कर रहा है। फुफ्फुस है, ये फुफ्फुस है, और ये है पसलियाँ, और ये जो रीढ़ की ये पसलियाँ हड्डियाँ दी हुई इसको पसली कहते हैं, और कूपिका इसको कहते हैं इसको। और ये है श्वसन श्वसनिकाएँ होती हैं, और श्वसनी और जो है श्वसानिका, ये सारे जो है चित्र में आपको नामांकित चित्र दिया हुआ है, और इसमें आप अच्छे से नोटबुक में उतार लें। प्रश्न नंबर छः है, मनुष्य में पाए जाने वाले कोई चार तंत्रों के नाम लिखिए। उत्तर है नंबर एक तंत्रिका तंत्र, नंबर दो श्वसन तंत्र, नंबर तीन पाचन तंत्र, नंबर चार परिसंचरण तंत्र। प्रश्न नंबर सात है, कंकाल तंत्र के दो कार्य लिखिए। उत्तर है पॉइंट नंबर एक, कंकाल शरीर को एक निश्चित आकृति एवं आकार प्रदान करता है। पॉइंट नंबर दो है, कंकाल शरीर को सुदृढ़ बनाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर आठ है, संधि किसे कहते हैं? उत्तर है, हमारा कंकाल तंत्र हड्डियों का ढांचा होता है। इनकी हड्डियां एक दूसरे से विभिन्न प्रकार से आपस में जुड़ी होती हैं। इन जोड़ों को संधि कहते हैं। प्रश्न नंबर नौ है, मनुष्य के हृदय का नामांकित चित्र बनाइए। उत्तर है, यहाँ हम लोग नामांकित चित्र बनाएंगे। इस चित्र में मानव हृदय का नामांकित चित्र दिया हुआ है, और ये है दायां अलिंद, और ये है दायां निलय, और ये है बायां अलिंद, और ये है बायां निलय। तो ये पश्च महाधमनी है। हृदय का प्रमुख कार्य जीवन भर बिना थके शरीर के विभिन्न भागों में रुधिर पंप करना है। प्रश्न नंबर दस है, मनुष्य में कितनी ज्ञानेंद्रियां पाई जाती हैं? प्रत्येक का नाम तथा कार्य लिखिए। उत्तर है, मनुष्य में पांच ज्ञानेंद्रियां पाई जाती हैं, कान, आंख, नाक, जीभ तथा त्वचा। ये पांच ज्ञानेंद्रियां हैं। तो इसका थोड़ा थोड़ा हम लोग व्याख्या देख लेते हैं। पहला है कान। कान को श्रवणेंद्रिय कहा जाता है। कान सुनने तथा शरीर का संतुलन बनाने में सहायक होते हैं। दूसरा है आँख। आँख को दृश्येंद्रिय कहा जाता है। आँख द्वारा देखने का कार्य होता है। तीसरा है नाक। नाक द्वारा गंध का अनुभव होता है, इसको घ्राणेंद्रिय कहा जाता है। चौथा है जीभ। इसे स्वादेंद्रिय कहा जाता है या खाद्य पदार्थों के प्रति संवेदनशील होता है, इससे हम स्वाद का पता लगाते हैं। पांचवा है त्वचा। त्वचा को स्पर्शेंद्रिय कहा जाता है। इसके द्वारा ठंडा, गर्म और मुलायम, कठोर, चिकना, खुरदुरा आदि का पता लगाते हैं।
प्रश्न नंबर ग्यारह है, पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। उत्तर है, यह है नासिका गुहा, मुख मुख है, मुख गुहा है, और ये ग्रास नली है, और ये आमाशय, और ये यकृत है, और ये पित्ताशय है, और ये कोलन है, और ये छोटी आंत है, और ये बड़ी आंत है, और ये मलाशय है, और ये गुदा है। ये मनुष्य के मनुष्य के पाचन अंग का, तो यह हुआ मनुष्य के पाचन अंग का नामांकित चित्र, और इसको आप नोटबुक में बना लें। ये भी एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इस प्रकार यह चैप्टर समाप्त होता है। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।